Hello everyone, welcome to Cosmos UGC classes. सभी साथियों का कॉस्मोस यूजीसी क्लासेज के इस धमाकेदार सेशन में हार्दिक स्वागत है। साथियों, कॉस्मोस यूजीसी क्लासेज आपके लिए एक बार फिर लेकर हाजिर है, जो भूगोल की क्लास है अपनी। डेडिकेट है रेटजेल महोदय का जो भूगोल में योगदान मिलता है उसको लेकर। क्षमा चाहूँगा साथियों की कल की क्लास नहीं हो पाई किसी कारणवश, किसी कारणवश है जो कल की क्लास है नहीं हो पाई, तो कल की क्लास के लिए क्षमा चाहूँगा। आज जो अपनी क्लास होगी रेटजेल को लेके होगी। रेटजेल का जो भूगोल में योगदान है अपन ने जो पढ़ रहे थे उसको लेकर होगी। तो साथियों क्लास की जो है शुरुआत करते हैं बिना समय गवाए। अपन भौगोलिक चिंतन पढ़ रहे हैं, आपको पता है। उसमें आधुनिक भूगोल का शास्त्रीय काल में हम्बोल्ट रिटर्न पढ़ने के बाद में अपन रेटजेल पे आ गए, तो रेटजेल का अध्ययन कर रहे हैं। तो हमने जो है लास्ट क्लास में जो है अध्ययन किया सांस्कृतिक दृश्य भूमि की है जो का प्रतिपादन, इसका अध्ययन कर लिया था, मैंने आपको बता दिया था। अगर आपको दोबारा देखना है तो उसको है वीडियो को रिवाइज कर लीजिएगा। फिर सामाजिक डार्विनवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन, इस पे अपना है जो ग्रंथ लिखा था इसने। फिर आता है मानव भूगोल के विकास में उसका जो है योगदान, तो इसको अपन है इसकी चर्चा करेंगे आज कि है रेटजेल का मानव विकास के है, मानव भूगोल के विकास में किस प्रकार योगदान है। अमूमन है जो विश्व के जो है रेटजेल के बाद में आने वाले जो वैज्ञानिक है, या बोले तो वर्तमान में जब भूगोल की समझ हुई है तब सभी भूगोलवेत्ता ऐसे मानते हैं, सभी महान व्यक्ति ऐसे मानते हैं कि रेटजेल के साथ दुर्व्यवहार हुआ। अब आप बोलोगे सर दुर्व्यवहार कैसे? कि जो उनकी शिष्य थी कुमारी चर्चिल शैम्पुल यूएसए से, उसने क्या किया कि उसका जो है रेटजेल का जो ग्रंथ है एंथ्रोपोजियोग्राफी, उसका जो प्रथम खंड है, प्रथम खंड पे फोकस किया। मतलब उस प्रथम खंड में क्या था, निश्चयवादी था, प्रकृतिवादी जो है विचारधारा थी प्रथम खंड में, तो उसको बड़ा चका चढ़ाकर है विश्व के सामने प्रस्तुत कर दिया। मतलब सारा कॉन्सेंट्रेट अपना है उसकी शिष्य ने उस पर डाल दिया और विश्व के सामने उसकी छवि एक नियतिवादी की बना दी, एक प्रकृतिवादी की बना दी, जो, जो प्रकृति को सर्वोपरि मानता है और मानव को गौण मानता है। लेकिन एंथ्रोपोजियोग्राफी का जो सेकंड खंड था उसकी तरफ उसने ध्यान नहीं दिया। वो खंड था मानव भूगोल को लेकर कि प्रकृति और मानव दोनों पार्ट थे उसके एंथ्रोपोजियोग्राफी के, तो एक हिडन पार्ट रह गया क्योंकि उस पर है प्रकाश नहीं डाला गया। तो है इस प्रकार उसने मानव भूगोल के है जो विकास में भी योगदान मिलता है। रेटजेल का मत था कि भौगोलिक चर्चा में मानव को बुलाया नहीं जा सकता, कि जो भौगोलिक चर्चा करते हैं, भौतिक चर्चा करते हैं, पर प्रकृति की चर्चा करते हैं तो मानव को बुलाया नहीं जा सकता, उसे पृष्ठभूमि में धकेला जा सकता है, न ही उसे पृष्ठभूमि में धकेला जा सकता है। यानी कि अपन शॉर्ट रूप में कहें तो उसको नाम मात्र का है जो नहीं रखा जा सकता, कि एक हाइड हिडन में नहीं रखा जा सकता। मानव का जो है योगदान उसमें प्रकृति के साथ में जो है भौगोलिक चर्चा में है, होना चाहिए। और ये है स्वाभाविक है क्योंकि प्रकृति और मानव अंतर संबंधित है, दोनों ही क्रियाएं करते हैं और दोनों ही अपनी अपनी जगह है जो है सही है। इसलिए उन्होंने एंथ्रोपोजियोग्राफी नामक ग्रंथ की रचना की की है, एंथ्रोपोजियोग्राफी की रचना की, जिससे कि मानव भूगोल का विकास हुआ था रेटजेल को। इसलिए मानव भूगोल का पिता, अभी यहाँ पे एक बात आती है कि मानव भूगोल का पिता किसे कहा जाता है। इतनी बार तो है जो पीछे की क्लासेज में या पीछे के सेशन में अपन पढ़ रहे थे भूगोल का पिता, या अलग अलग जो भौतिक भूगोल पिता है, ऐसे राजनीतिक भूगोल का पिता है, वो भी रेटजेल ही है। तो यहाँ पे है मानव भूगोल का पिता किसे कहा जाता है? रेटजेल को कहा जाता है। एंथ्रोजियोग्राफी पुस्तक लिखी, उसके दूसरे खंड में मानव भूगोल का जो है योगदान है यहाँ पे जो है देखने को मिलता है। नोट में एक बात आती है, मानव भूगोल का पिता कौन है? रेटजेल है। मानव भूगोल का संस्थापक विडाल डी ला ब्लास था। यहाँ पे आपकी पिक्चर क्लियर कर रहा हूँ, जो आगे फ्रांसीसी पढ़ेंगे उसकी, कि मानव भूगोल का पिता कौन, किसको कहा जाता है? रेटजेल को कहा जाता है। मानव भूगोल पे उसने फोकस किया। लेकिन मानव भूगोल का संस्थापक की स्थापना करने वाला या है मानव भूगोल को प्रमोट करने वाला कौन था? Vidal de la Blache one man army, जो संभववादी हुए थे, महान संभववादी हुए थे। रेटजेल की रुचि आदिम जातियों प्रजातियों के अध्ययन में भी थी, इसलिए उसने एंथ्रोपोजियोग्राफी शब्द की रचना की। इसलिए रेटजेल को भी प्रजाति या नरजाति वैज्ञानिक कहा जाता है। कि जो रेटजेल की रुचि थी वो आदिम जनजातियों आदिम जातियों प्रजातियों के अध्ययन में थी, इसलिए उसने क्या किया कि मानव से संबंधित जो अपना है ग्रंथ है एंथ्रोपोजियोग्राफी की जो रचना की, तो इसलिए उसे प्रजाति या नरजाति विज्ञान का जो है पिता भी कहा जाता है। तो जो एंथ्रोपोजियोग्राफी है उसका शाब्दिक अर्थ क्या है? एंथ्रोपोजियोग्राफी का शाब्दिक अर्थ है इतिहास पर भौगोलिक वातावरण के प्रभाव की रूपरेखा। कि जो इतिहास है उस पर भौगोलिक वातावरण का जो प्रभाव है उसकी रूपरेखा। अब एक बात बताता हूँ आपको कि गुरु का जो है प्रभाव थोड़ा ना थोड़ा शिष्य पे आता है, क्योंकि उसके जो ज्ञान है या उसके जो विचार है उसका प्रभाव जरूर पड़ता है। तो उसी प्रकार है जो उसकी शिष्या थी कुमारी सैम्पुल, चर्चिल सैम्पुल, तो उसने एंथ्रोपोजियोग्राफी के प्रथम खंड को पढ़ा, उसको समझा, विश्व के सामने उसको बढ़ा चढ़ा कर प्रस्तुत कर दिया। तो फिर क्या हुआ, उसका उसने टाइटल रखा, उस बुक का नाम रखा भौगोलिक वातावरण का प्रभाव। जबकि एंथ्रोपोजियोग्राफी का अर्थ क्या होता है? इतिहास पर भौगोलिक वातावरण का प्रभाव। लेकिन इसने लिख दिया भौगोलिक वातावरण का प्रभाव है। उसने जो है सैम्पुल ने अपनी पुस्तक का नाम लिखा है, ये भी ध्यान में रखना है। सैम्पुल पढ़ाऊंगा आपको तब ये है आपको जो सामने आएगा दोबारा।
उसकी यह कृति दो खंडों में प्रकाशित हुई। कौन सी? एंथ्रोपोजियोग्राफी। पहले बता चुका हूं मैं अठारह सौ बयासी में और इसके लगभग 10 साल बाद में अठारह सौ इक्यानवे में दो हुए थे। इसके जो है दूसरा खंड प्रकाशित हुआ था। पहला खंड था प्रकृतिवादी निश्चयवादी को लेकर, दूसरा था संभववादी या मानववादी को लेकर। तो चर्चा करते हैं एंथ्रोपोजियोग्राफी का प्रथम खंड है, क्या था उसमें, क्या शामिल किया गया था। तो वो इस कृति का प्रथम खंड निश्चयवादी था कि जो यह कृति है कौन सी, एंथ्रोपोजियोग्राफी का प्रथम खंड क्या था, निश्चयवादी था। इस खंड के आधार पर ही कुमारी चर्चिल शैम्पूल ने अपनी पुस्तक भौगोलिक वातावरण का प्रभाव लिखा। अब मैंने पहले बताया था कि गुरु का प्रभाव शिष्य पे पड़ेगा। इसने उस एंथ्रोपोजियोग्राफी के है संबंध में अपनी पुस्तक लिख दी, उसका लिखा था भौगोलिक वातावरण के प्रभाव। मैं आपको बताता हूँ कि मतलब है इतनी कट्टर है जो निश्चयवादी भूगोलवेत्री थी, ये एकमात्र भूगोल में है यही हुई है भूगोलवेत्री, यानी कि जो है एकमात्र है अपन को अध्ययन करने को क्या है संपूर्ण विश्व में अकेली थी ये। तो इसने क्या किया, इसने यहाँ तक कि कह दिया कि जो प्रकृति है वो मानव के जो है नस नस में बसी हुई है, बिना प्रकृति के मानव कुछ भी नहीं कर सकता। उसकी सोच प्रकृति से केंद्रित है, मतलब उसकी सोच ही प्रकृति केंद्रित करती है, ऐसा इसने है अपने ग्रंथ में लिख दिया था भौगोलिक वातावरण के प्रभाव में कि इतना प्रभाव पड़ता है मानव की, मानव जकड़ा हुआ है उसकी सोच से लेकर उसकी नस नस, मतलब उसकी रगों में भी है प्रकृति जो दौड़ती है, प्रकृति का प्रभाव पड़ता है, ऐसा इतनी कट्टर निश्चयवादी थी ये। तो इसने अपनी पुस्तक लिखी थी भौगोलिक वातावरण का प्रभाव, चर्चिल शैम्पूल ने, जिसे निश्चयवाद का प्राण कहा जाता है। मतलब कि कट्टर निश्चयवादी थी और निश्चयवाद का जो है मूल कहा जाता है। इसके आगे कोई तर्क वितर्क नहीं कर सका। क्यों नहीं कर सका? क्योंकि इतनी कट्टर है निश्चयवादी पहले कोई नहीं हुआ था, बाद में भी कोई नहीं हुआ था, लेकिन कुमारी शैम्पूल है इतनी मतलब कट्टरता इसने दिखाई थी निश्चयवाद के प्रति कि प्रकृति सब कुछ है, मानव कुछ नहीं है, मानव खिलौना है उसके सामने एक कि वो खेलेगा, प्रकृति उसके साथ में खेलेगी फेंक देगी, खेलेगी फेंक देगी, मतलब मानव गौण है, कुछ नहीं है उसके सामने। ऐसा जो है कुमारी चर्चिल शैम्पूल का मानना था। कुमारी शैम्पूल ने द्वितीय खंड पर कोई ध्यान नहीं दिया। मैंने आपको पहले बताया था एंथ्रोपोजियोग्राफी रेटजेल की पुस्तक थी, उसका जो द्वितीय खंड था उस पर है उसने कोई ध्यान नहीं दिया और रेटजेल की छवि विश्व में निश्चयवादी की बना दी। अगर उसका जो संभववादी खंड भी है विश्व में प्रसिद्ध हो जाता तो उसकी जो है छवि बनती है, छवि बनती, प्रतिमा प्रतिमा बनती, एक उदाहरण लिया जाता उस भूगोलवेत्ता रेटजेल का तो वो लिया जाता नवनिश्चयवादी, क्योंकि दोनों विचारधारा को कंबाइंड करके रेड ग्रिफिथ टेलर तो बात की बात है, लेकिन इसने दोनों जो विचारधारा को एक साथ में जो है प्रस्तुत किया, लेकिन इसकी शिष्या ने सब कुछ है गलत कर दिया रेटजेल ने, सैम्पुल ने। लेकिन वास्तव में रेटजेल का दूसरा खंड संभववादी था, मैंने बता चुका हूं मैं ये बात। प्रथम खंड में रेटजेल ने इतिहास पर भूगोल के प्रभाव को दर्शाया है कि प्रथम खंड में इतिहास पर है भूगोल के खंड को दर्शाया है। इस खंड में यूएसए की रेड इंडियन जनजाति के संदर्भ में जो है उल्लेख किया गया है, जो यूएसए में बसी रेड इंडियन है। चर्चा करते हैं एंथ्रोपोज्योग्राफी का द्वितीय खंड। द्वितीय खंड क्या था एंथ्रोपोज्योग्राफी का? यह खंड संभववादी था, आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं। पहला खंड किससे था? निश्चयवादी। दूसरा खंड संभववादी। पहला खंड कब लिखा गया? अठारह सौ बयासी। दूसरा खंड अठारह सौ इक्यानवे। उसने इस विचार के आधार पर ब्लास महोदय ने, उसके इस विचार के आधार पर ब्लास महोदय ने संभववादी विचारधारा का प्रतिपादन किया। अब निश्चयवादी की प्राण कही जाने वाली जो कृति है कौन सी थी? भौगोलिक वातावरण का प्रभाव या कुमारी चलचित्र सैम्पुल द्वारा लिखी गई थी, उससे निश्चयवाद का विकास हुआ। जबकि एंथ्रोपोज्योग्राफी के दूसरे ही खंड से क्या हुआ? संभववाद की विचारधारा का उद्भव हुआ। ब्लास महोदय उनमें प्रमुख थे। इस खंड में उसने मानव जाति का भौगोलिक वितरण विवरण प्रस्तुत किया। जो दूसरे खंड में मानव जाति का भौगोलिक वितरण है उसको प्रस्तुत किया। वातावरण निश्चयवाद का प्रवर्तक अपन पढ़ेंगे कि किस प्रकार इसने इसमें योगदान दिया। रेटजेल को नियतिवाद का प्रवर्तक माना जाता है। मैंने बता चुका हूं मैं नियतिवादी, क्योंकि उसकी छवि उसकी शिष्या ने बना दी थी ऐसी नियतिवादी की। उसकी यह विचारधारा फ्रांस, इंग्लैंड और यूएसए में बहुत ही लोकप्रिय रही। उसके निश्चयवाद के संदर्भ में कथन है एक, समान दशाएं समान जीवन शैली को है जो जन्म देती है। भौगोलिक वातावरण मानव की बजाय जो सर्वश्रेष्ठ है। मानव अपना सिर आकाश में चाहे जितना ऊंचा क्यों न कर ले, उसके पैर तो सदा धरती पर ही टिके रहेंगे। यहाँ संकेत करता है प्रकृति की ओर कि प्रकृति पर ही पैर उसके टिके रहेंगे, मानव जाएगा कहाँ? अपना सिर कितना ही ऊंचा ले जाए लेकिन पैर टेकने के लिए क्या चाहिए उसको? प्रकृति चाहिए। और उसकी धूल प्रकृति में ही विलीन हो जाती है। क्रियाक्रम करने के बाद में जो है जो शरीर है उसकी जो है धूल कण में या मिट्टी में जो परिवर्तित हो जाती है, मतलब कि मानव मिट्टी में पैदा हुआ है वहीं मिल जाएगा, मिट्टी जैसा ही हो जाएगा। तो है प्रकृति ही मानव को केंद्रित करती है, न कि मानव प्रकृति को केंद्रित करता है, ऐसा उनका दूसरे खंड में मान, मानना था।
मानव वातावरण की उपज है और प्राकृतिक वातावरण की शक्तियाँ ही मानव के विकास है, जीवन को डालती है। मानव वातावरण की उपज है और प्राकृतिक वातावरण की शक्तियाँ ही मानव के जो है जीवन को क्या करती है, डालती है। योग्यता की उत्तरजीविता का सिद्धांत, योग्यता की उत्तरजीविता का सिद्धांत क्या है, इसके बारे में अपन जो है चर्चा करेंगे। यह रेटजेल के दर्शन का मूल सिद्धांत था। रेटजेल का दर्शन है, चिंतन था, उसका मूल सिद्धांत था। यह विचार हर्बर्ट स्पेंसर से लिया गया था। विचार किससे लिया गया? Herbert Spencer. रेटजेल ने पार्थिव एकता के सिद्धांत का भी प्रतिपादन किया। पार्थिव एकता के सिद्धांत का रेटजेल ने भी प्रतिपादन किया, ब्लास ने भी किया था। यद्यपि हम्बोल्ट महोदय को भी इस सिद्धांत का प्रवर्तक जो है माना जाता है। कौन से के सिद्धांत का प्रवर्तक माना जाता है? हम्बोल्ट को पार्थिव एकता के सिद्धांत का जो है प्रतिपादक है माना जाता है। राजनीतिक भूगोल में योगदान, राजनीतिक भूगोल में क्या योगदान है उसके बारे में चर्चा करते हैं। रेटजेल को राजनीतिक भूगोल का पिता कहा जाता है। जो रेटजेल है उसको क्या कहा जाता है? राजनीतिक भूगोल का पिता। भूगोल में इस शाखा का विकास रेटजेल महोदय के द्वारा ही किया गया कि राजनीतिक भूगोल की शुरुआत किसने की थी? रेटजेल ने की थी। मैं बता चुका हूँ कि जो ईमान, जो भी, जो क्या है, जो भी राज्य संघर्षशील है, संघर्ष कर सकता है, बदलते समय के अनुसार अपन को ढाल सकता है खुद को, वही जीवित रहेगा। अब बाकी सारे नष्ट हो जाए, हो जाएँगे या खुद को ही मर, उनको नष्ट हो जाना चाहिए, पतन होएगा उनका, ऐसा इन्होंने अपने ग्रंथ में लिखा है। उसने राज्य के तीन की तीन संकल्पनाएं आवश्यक मानी। राज्य का एक निश्चित क्षेत्र होना चाहिए, राज्य में धरातल के अनुसार जनसंख्या होनी चाहिए, राज्य का निरंतर विकास होना चाहिए। राज्य में निश्चित क्षेत्र होना चाहिए, धरातल के अनुसार जनसंख्या होनी चाहिए, राज्य का निरंतर विकास होना चाहिए, ये है उसका मानना था। उसने अपनी इस तीसरी संकल्पना के आधार पर राज्य का जैविक सिद्धांत प्रतिपादन किया। जो अपनी तीसरी संकल्पना के आधार पर राज्य का जैविक सिद्धांत का ती जो है प्रतिपादन अभी आपको ध्यान में रखना है। क्या रखना है ध्यान में आपको? राज्य का जैविक सिद्धांत, राजनीतिक भूगोल, राज्य भूगोल किस भूगोलवेत्ता की करती है? रेटजेल की। उसके इस सिद्धांत के अनुसार राज्य एक जीव है जिसे या तो समाप्त हो जाना चाहिए या वह कभी स्थायी नहीं रह सकता। मैंने बता दिया था कि परिवर्तनशील होना जरूरी है, ऐसा रेटजेल मानता था, क्योंकि प्रकृति का नियम ही परिवर्तन है। परिवर्तन नहीं करोगे तो आप यहाँ पे नहीं रह सकते। रेटजेल ने अपने जीवन के अंतिम समय में लेम्बेसरोम की संकल्पना का प्रतिपादन किया। उसका एक और ग्रंथ आता है लेम्बेसरोम। लेम्बेसरोम का शाब्दिक अर्थ है जीव स्थान, वास स्थल होता है। ग्रोस रोम की संकल्पना क्या है?
ग्रोस रोम की संकल्पना है। रेटजेल ने इस संकल्पना का प्रतिपादन किया। यह एक जर्मन शब्द है ग्रोस रोम। रेटजेल का विचार था कि राज्य का प्रमुख उद्देश्य विस्तृत भूभाग या ग्रोस रोम होना चाहिए, विस्तृत भूभाग वाला होना चाहिए। राज्य के विकास की चक्रीय संकल्पना याद में रखना, चक्रीय संकल्पना अरब भूगोलवेत्ता इब्न खलदून के विचारों से ली थी। इसने चक्रीय संकल्पना दी थी, अरब के विचारों से जो है ली थी। तो साथियों आज की कड़ी में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अब तक हमने जो है अध्ययन किया था ग्रोस रोम की संकल्पना, लेम्बेस रोम की, राज्य जैविक सिद्धांत के बारे में, राजनीतिक भूगोल, योग्यता की उत्तरजीविता का सिद्धांत, वातावरण निश्चयवाद का प्रवर्तक, एंथ्रोपोलॉजी का प्रथम और द्वितीय खंड, एंथ्रोपोजियोग्राफी महत्वपूर्ण कृति है इसकी। फिर है अपने चर्चा की थी मानव भूगोल के विकास में उनका योगदान, इतनी अपन ने जो है चर्चा कर ली थी। तो चलो साथियों लेते हैं विदा, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ में। बने रहिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और क्लासेस का है जो एंजॉय कीजिए। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।